हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। AZIM PREMJI FOUNDATION की तरफ से स्कूल टीचर वैकेंसी और साथ में रिसोर्स पर्सन की वैकेंसी का नया नोटिफिकेशन चार राज्यों से जारी कर दिया गया है। NTT, PRT, DEd, BEd candidate बिल्कुल यहाँ आवेदन कर सकते हैं। सैलरी 45,000 मिनिमम रखी गई है। आप पता करिएगा जिन कैंडिडेट का यहाँ सिलेक्शन हुआ है तो उनको सैलरी मिल रही है, बिल्कुल परमानेंट पोस्ट रहती है। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, AZIM PREMJI FOUNDATION work with us यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिखेगा, इस पर जो है आप क्लिक कर लेंगे तो ये पेज आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ सबसे ऊपर वर्क विद अस इस पर क्लिक करना है आपको। ये पेज आपके सामने आएगा और थोड़ा नीचे आएँगे, नीचे आएँगे तो आपको दिखेगा अनाउंसमेंट नेक्स्ट ऑनलाइन टेस्ट। इसमें ऑनलाइन टेस्ट होता है for school teacher and resource person. तो डेट फिक्स है 26 अक्टूबर 2024, सैटरडे के दिन होगा। तो आप तैयार रहे अगर आप जो है यहाँ पर जॉब करने के इच्छुक हैं। काफ़ी अच्छी, यहाँ पर जो कैंडिडेट सेलेक्ट होते हैं उनको गवर्नमेंट स्कूल में ही भेजा जाता है। अप्लाई बाय 19 अक्टूबर 2024, 19 अक्टूबर तक जो आप अप्लाई कर दें। अब यहाँ पर देखें फॉर शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट, जिनको शॉर्टलिस्टेड किया जाएगा यानी जो भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सही तरीके से भेजते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करते हैं, उनको शॉर्टलिस्टेड करते हैं जितने भी जो है कैंडिडेट की इनको ज़रूरत है। The written test will be conducted digitally, तो ऑनलाइन टेस्ट होगा। फिजिकली टेस्ट जो है तभी होगा जब इनको लगेगा कि हाँ होना चाहिए, ज़्यादा कैंडिडेट हो रहे हैं और इनको कैंडिडेट जो है बिल्कुल क्वालिफिकेशन उनकी बिल्कुल सही है या जो भी मांगा गया है उसे अगर पूरा कर रहे हैं, तो ऐसे में जो है ये फिजिकली टेस्ट इनको लगेगा तो ही करवाएँगे। Test result will be shared with participant on their registered email ID. जो आप ईमेल आईडी भेजते हैं तो उसमें जो है आप लोगों को भेजा जाएगा रिजल्ट अगर आप पास हो जाते हैं। Our state recruitment team will also be in touch with selected candidate for the next step of interview. उसके बाद जो है इंटरव्यू रहेगा। To know more and apply for resource person position and school teacher position. और भी जानकारी के लिए आपको यहाँ क्लिक करना है। रिसोर्स पर्सन के लिए अलग है, स्कूल टीचर के लिए अलग है। नीचे है to more about the selection process. Selection process क्या रहता है स्कूल टीचर का, रिसोर्स पर्सन का, तो इन्होंने अलग से जो है ये चीज़ बताई गई है कि पहले जो है आप ऑनलाइन एप्लीकेशन आप फिल करते हैं, उसके बाद जो है रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद जो है रिक्रूटर स्क्रीनिंग, फिर इंटरव्यू राउंड, ठीक है, और लास्ट में जो है ऑफर लेटर। यहाँ पर देखें रिसोर्स पर्सन की हम देख रहे हैं तो recruitment drive in Sambalpur Odisha, Odisha राज्य में है रिसोर्स पर्सन की, छत्तीसगढ़ में भी है, उत्तराखंड में है, मध्य प्रदेश में है, ठीक है, झारखंड में है, राजस्थान में है। ठीक है, तो रिसोर्स पर्सन के लिए तो आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे, पूरी information आप ले सकते हैं। स्कूल टीचर की आप देखें, स्कूल टीचर में जो है यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप देखें, इसे आप पूरा करेंगे तो ही जो है आप फॉर्म अप्लाई करें। फॉर प्री प्राइमरी ट्वेल्थ आपकी होनी चाहिए एनटीटी कोर्स के साथ में, या फिर इसके इक्विवेलेंट कोई टीचर ट्रेनिंग कोर्स हो। प्राइमरी के लिए ग्रेजुएशन के साथ में डीएड या बीएड, यहाँ पर प्राइमरी लेवल का अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर बीएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। फॉर हायर सेकेंडरी टीचर के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं इलेवन ट्वेल्थ को पढ़ाने के लिए तो मास्टर डिग्री इंग्लिश में या केमिस्ट्री में या फिजिक्स में या बायोलॉजी में या पॉलिटिकल साइंस में बीएड के साथ में, ठीक है। अभी जो है दो साल का टीचिंग एक्सपीरियंस भी जो है इसमें मांगा गया है, तो आप ये कंडीशन देख लें जो भी आप पूरा करते हैं। नीचे देखें आप, स्कूल टीचर उत्तराखंड के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो इस पर क्लिक कर लेंगे। छत्तीसगढ़ के लिए अप्लाई करते हैं तो इस बॉक्स पर क्लिक कर लेंगे। कर्नाटक के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं इस पर क्लिक करना है। स्कूल टीचर राजस्थान के लिए अप्लाई करते हैं तो इस पर क्लिक करना है। तो बाहर जो है इन्होंने बता दिया है कि ऑनलाइन टेस्ट जो है आपका 26 को होगा, 26 अक्टूबर 2024 को होगा। अभी अगर आप इसको ओपन करते हैं तो हो सकता है पुराना जो है इसमें अंदर, जैसे कि अपडेट जो है 31 मई 2024 का है। आपको बस यहाँ से जानकारी लेनी है, job description, open position at location, ठीक है। यहाँ पर जो है राजस्थान में जैसे बाड़मेर में, टोंक में, सिरोही में यहाँ पर है। और सब्जेक्ट देखें, अजीम प्रेमजी स्कूल बाड़मेर ईसीई प्राइमरी, जिसमें ईवीएस और अपर प्राइमरी इंग्लिश। तो ये सब्जेक्ट भी जानने बहुत ज़रूरी हैं, हो सकता है आपका सब्जेक्ट कुछ और हो और यहाँ पर जो है कुछ और मांगा गया है। अजीम प्रेमजी स्कूल टोंक में आप देखें अपर प्राइमरी इंग्लिश चाहिए और सोशल साइंस चाहिए। अजीम प्रेमजी सिरोही में ईसीई प्राइमरी इंग्लिश सब्जेक्ट चाहिए। तो क्वालिफिकेशन जो है इसके लिए इन्होंने क्या मांगा है, B Ed, D Ed, D L Ed, दो साल के टीचिंग एक्सपीरियंस के साथ में, और साथ में जो है ability to teach in English couple with knowledge of the local language. Local language यानी कि राजस्थानी लैंग्वेज जो है वो आपको ज़रूर आनी चाहिए, ठीक है। ये मैंने आपको बता दिया है टोंक, सिरोही और बाड़मेर में। तो ये सारी चीज़ें जो है आप पूरा अच्छे से देखा करें, उसके बाद ही जो अप्लाई करें। ऐसा ना हो कि अभी जो है इसमें अपर प्राइमरी के लिए जो है सोशल साइंस चाहिए और आप जो है यहाँ पर सोशल साइंस आपका सब्जेक्ट ही ना रहा हो, आपने ग्रेजुएशन में सोशल साइंस ही ना पढ़ी हो, तो ये आपको पूरा देखना पड़ेगा, उसके बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से जो है बाकी के लिए जो है आप देख लें, आप किस राज्य के कैंडिडेट हैं, कहाँ के लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हैं, तो आप देख लें।
ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक और राजस्थान। एक बार रिसोर्स पर्सन का जो है यहाँ पर क्वालिफिकेशन चेक कर लेते हैं, जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी इन्होंने बताई है कि graduation mini, with a minimum five year teaching experience. अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो पाँच साल का आपके पास टीचिंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो दो साल का टीचिंग एक्सपीरियंस, ठीक है। और रिसोर्स पर्सन का जो काम होता है इस सेक्टर में जो है आपका एक्सपीरियंस थोड़ा बहुत हो, क्योंकि फील्ड वर्क रहता है, आपको पता है। और लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों आनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देखें अप्लाई करने का ऑप्शन तो आपको उसी पेज पर नज़र आ जाएगा, कहीं पर भी आप देखें ऊपर नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पर राइट साइड में दिया हुआ है अप्लाई now. Official website का लिंक आप लोगों को शेयर कर दिया जाएगा इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.